स्टूरेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने नैचरल नंबर्स, होल नंबर्स, इंटीजर्स, पूरे नंबर सिस्टम को समझा था और कुछ ट्रू फॉल्स भी किये थे अब हम लोग इंटीजर्स के मैथेमेटिकल अपरेशन की तरफ चलेंगे जिसमें से अभी हम लोग कर रहे हैं इंटीजर्स का एडिशन देखिए इंटीजर्स के एडिशन से पहले थोड़ा सा समझते हैं कि ये इंटीजर्स के एडिशन में हम लोग क्या करेंगे देखिए अभी तक आप लोग नेचरल नंबर्स के उपर वर्क करते आए हैं और नेचरल नंबर्स के बारे पर मैंने बताया हैं कि स्टार्टिंग विथ वन and all positive numbers up to infinite तो अगर natural numbers का ही sum करना है तो उसमें सारे positive numbers ही आएंगे जैसे 2 plus 3 is equal to 5 7 plus 9 is equal to 16 like this इसमें कोई भी negative number नहीं आता था लेकिन अब हम अगर integer chapter पढ़ रहे हैं तो integers का मतलब है आपके negative numbers 0 और positive numbers ये सब ही integers के अंदर आते हैं इसलिए जब आप इनका addition, subtraction, multiplication या division करेंगे तो उसमें जो numbers use होंगे वो positive, negative या 0 कुछ भी हो सकते हैं तीक है? आईए देखते हैं I have two numbers one number is 15 and second number is minus 8 because it is negative number and it is positive number and both the numbers are integers and we have to add them, ये बीच में ये है, आप ध्यान से समझेगा कि आपको सबसे पहले ये decide करना है sign देखकर कि actually mathematical operation होगा कौन सा मतलब plus होगा या minus होगा और ये हम लोग तभी चेक करेंगे जब दोनों integers के बीच में plus या minus का sign हो तो पहले हम लोग sign देखकर ये decide करेंगे कि mathematical operation कौन सा होना है multiplication और division के case में ऐसा नहीं होगा multiplication और division के case में बीच में multiply का और division का sign होगा तो सबसे पहले multiply और division ही करेंगे लेकिन plus या minus के case में आपको पहले ये decide करना है कि mathematical operation plus होगा या minus होगा देखिए कैसे, आप देखेंगे, प्लस माइनस माइनस, इसके लिए आपको क्या ध्यान में रखना है, देखिए, हमेशा प्लस और प्लस का कॉंबिनेशन जो होता है, वो प्लस होता है, प्लस और माइनस का कॉंबिनेशन जो होता है, वो माइनस होता है, माइनस प्लस का कॉंबिनेशन माइनस होता है, और माइनस माइनस का कॉंबिनेशन प्लस होता है, इसे आप याद कैसे रखेंगे, इसे आप याद रखेंगे, कि जहां दोनों साइन सेम हो, जहां दोनों साइन same हो, sum होता है addition होता है, और जहाँ दोनों sign opposite हो, वहाँ minus होता है, ठीक है so plus minus, minus तो आप इसकी next step लिखेंगे ठीक है plus, minus minus इसलिए हमने यहाँ plus minus क्या लिख दिया minus लिख दिया अब देखिए, इस 15 का कोई sign नहीं है it means, कि यह positive sign है किसी भी number के पहले कोई sign नहीं होता है मतलब वो number कैसा है, positive number है, तो यहाँ पर 15 जो है, वो positive है और 8 है, वो negative है तो अब आप फिर से देखना होगा, यहाँ देखिए, कोई sign नहीं है, मतलब plus है, plus minus plus minus minus, यानि यह decide करेंगे, कि करना क्या है तो हमें क्या करना है, minus करना है, तो आप 15 में से 8 को minus कर दीजे तो आपका answer आएगा, 7 बट, अभी complete answer नहीं है, आपको इस step पर यह तो समझ में आया, कि हमें mathematical operation कौन सा करना है हमें minus करना है, लेकिन जब answer आता है, तो आपको उसका sign भी लिखना है आप देखिए, हमेशा कोई भी mathematical operation, जो plus या minus में हम लोग करते हैं, integers का उसमें answer में sign हमेशा greater value का लगता है, यहाँ पर देखिए, 15 greater value है, 8 और 15 में से greater value को हने, 15 है, और उसका sign क्या है, positive है, इसलिए 7 का sign भी क्या लगेगा positive लगेगा, और positive sign को लिखते नहीं है, इसलिए plus 7 हमारा answer होगा, ठीक है, next question पर आते हैं अब देखिए, first integer है minus 32, second integer है 47, और इन दोनों के बीच में plus का operation है mathematical operation जो है, वो plus का अब आप क्या करेंगे, देखिए, again the same, first आप यहाँ 32 को bracket से बहार निकालिए, अब देखिए, दोनों numbers के अपने sign है, आपको सबसे पहले यह decide करना है कि plus होगा यह minus होगा, कैसे decide करेंगे आप दोनों opposite sign है, दोनो opposite sign है, और opposite sign होता है, तो क्या होता है, minus होता है, तो minus plus minus 47 में से 32 क्या करेंगे, minus करेंगे, जब आप 47 में से 32 minus करेंगे, तो 7 minus 2, 5 and 4 minus 3 1 बट अभी complete answer नहीं है, आपको पहले चेक करना पड़ेगा, कि greater value का sign कौन सा है, 32 और 47 में से greater value को होन है, 47 और 47 का sign को होन है, plus, इसलिए इस answer का भी sign क्या होगा, plus sign होगा, next question देखते हैं, minus 7 plus minus 23 ठीक है, we have given 2 integers, one is minus 7 and second is minus 23 and we have to add them, both the integers, so first, what we will do, minus 7 will be as it is, that plus minus, plus minus, minus, now, again, two numbers, so, minus minus, plus, यहाँ decide करेंगे कि mathematical operation कौन सा करना है, so, minus minus, plus, याने हमें क्या करना है, दोनों को plus करना है, आप 23 और 7 को जब plus करेंगे, तो 30 आएगा, लेकिन आपको यह देखना है अब answer में, कि answer का sign कौन सा लगेगा, तो आप देखिए, इन दोनों में से, greater value को होने, 23, और 23 का sign क्या है, minus है, इसलिए आपको इसके पहले क्या लगाना पड़ेगा, minus लगाना पड़ेगा, इसलिए यह minus हो जाएगा, minus 30 जाएगा, minus 30 जाएगा, minus 30 जाएगा, minus 15 प्लस 40, plus minus, minus, दोनों के बीच क्या हो जाएगा, minus, यहने, difference निकालना है, so 40, minus 15, 40 minus 15 कितना होगा, 25, and ग्रेटर वाल्य साइगा, जाएगा, now, next question is, 15, 15, 15 प्लस माइनस 60, देखिये, again, plus minus, minus, 15 का कोई sign नहीं है, it means plus है, फिर plus minus, plus minus, मतलब mathematical operation कौन सा होगा, negative, so 16, 60 में से 15 minus करेंगे, so 45, और दोनों में से ग्रेटर वैल्यू कौन सी है, इसलिए ग्रेटर वैल्यू का sign लग जाएगा, minus, तो आपको, यह ध्यान देना है, अब आप देखिये, one more question, minus 11, minus, plus minus 11, दोनों का plus कर रहे है, so minus 11 will be as it is, plus minus, minus, so it will be minus 11, and again, minus minus plus, मैंने आपको बताया था, दोनों sign अगर same हो, तो आपको plus करना है, so 11 plus 11, 22, and greater value, तो दोनों ही value बराबर है, दोनों ही value equal है, तो दोनों में से, दोनों का sign minus है, इसलिए आप दोनों में से किसी का भी sign लगा सकते हो, minus 22, answer,